पंजाब के लुधियाना में ग्यासपुरा में रविवार सुबह गैस लीक होने से दो बच्चे समेत 11 लोगों की मौत हो गई। ये कौन सी गैस थी, शाम छह बजे तक पता न चल सका। मृतकों की बॉडी की जांच करने वाले डॉक्टर ने बताया कि दिमाग में जहर पहुंचने की वजह से मौतें हुई। डेड बॉडीज के फेफड़ों पर कोई असर नहीं हुआ। ग्यासपुर में हादसे के बाद जब मीडिया टीम वहां पहुंची तो उन्होंने गैस रिसने की बात का पता लगाना शुरू किया। उन्होंने को पता चला कि वहां पर एक किराना स्टोर और मिल्क बूथ है, जहां से इस गैस का रिसाव हुआ। नज़दीक ही सीवर लाइन गुजर रही थी। अब तक हुई जांच में सामने आया कि सीवर में केमिकल डाला गया था, जिसके चलते जहरीली गैस बन गई थी। हादसे के बाद मौके पर पहुंची लुधियाना की डिप्टी कमिश्नर सुबी मलिक ने कहा कि जिन लोगों की मौत हुई उनके रेस्पिरेटरी सिस्टम में दम घुटने का कोई लक्षण नहीं दिखा। मौत की वजह न्यूरोटॉक्सिन यानी कि नर्वस सिस्टम पर असर करने वाला जहर है। हो सकता है कि सीवरेज मैनहोल में केमिकल रिएक्शन हुआ। National disaster management force NDRF की टीमें भी बुलाई गई। गैस लीकेज की जांच के लिए मशीनें लगाई गई हैं। सीवरेज मैनहोल से सैंपल लिए गए। बॉडीज का पोस्टमार्टम होगा और ब्लड सैंपल भी लिए जाएंगे। शाम को घटनास्थल पर पहुंचे पंजाब के सेहत मंत्री बलबीर सिंह ने कहा कि हादसा सीवरेज की गैस की वजह से हुआ। उन्होंने शुरुआती जांच में हाइड्रोजन सल्फाइड के लक्षण होने की बात कही। सेहत मंत्री ने कहा कि इलाके से अभी स्मेल आ रही है। गैस का आगे फैलाव रोकने के लिए एनडीआरएफ की टीमें लगी हैं। जब तक पूरा इलाका सेफ नहीं हो जाता, लोगों को वहां नहीं जाने दिया जाएगा।